What's up everyone, welcome back to the channel. तो हम लोग आ गए हैं गाइस आज डे 19 पे, और आज की इस क्लास में मैं आपको कवर कराऊंगा रेशो एनालिसिस पूरा का पूरा वन शॉट। सर हम लोगों ने तो कैश फ्लो के बेसिक्स करे थे, मुझे पता है हम लोगों ने कैश फ्लो के बेसिक्स भी करे थे, बट I really want कि हम लोग एक बार रेशो को कंप्लीट कर ले, फिर डे 20 डे 21 हम आराम से कैश फ्लो स्टेटमेंट कर पाएंगे, है ना। तो दो दिन मिल जाएंगे कैश फ्लो को, तो हम ज्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर पाएंगे। और रेशोज बहुत छोटा सा चैप्टर है, 3 से 4 नंबर का आपके एग्जाम में आना है, तो बड़े ही अच्छे तरीके से मैं आपको वन शॉट कराऊंगा। तुम इस वन शॉट को देख लेना, तुम्हें रेशो में पूरा का पूरा कवर हो जाएगा और हर चीज तुम लोग इसमें समझ पाओगे, राइट। तो जाओ जाके अटेंडेंस लगा दो। वीडियो शायद बड़ा होगा क्योंकि रेशोज काफी सारी हैं, बट मैं आपको वन शॉट बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाऊंगा। आप इसको शानदार तरीके से तैयार करना और पूरा चैप्टर आपका डन, राइट। आइए जल्दी से लेट्स बिगिन। अब बेटा जी आपके टाइम को सेव करने के लिए मैंने ऑलरेडी सारे फॉर्मूलाज बहुत अच्छे तरीके से लिख दिए हैं, ठीक है। आज की इस क्लास में मैं आपको सारे फॉर्मूला समझाऊंगा, एक एक चीज मैं आपको बताऊंगा, and you have to make sure कि आज आप बैठो, जितने भी रेशियोज के फॉर्मूलाज हैं वो सारे लर्न करो, जितने भी उसके अंदर चीजों की रिक्वायरमेंट होगी क्योंकि मैं बहुत अच्छे तरीके से आपको समझाने वाला हूं, आपको एक एक चीज समझ में आएगी। आपको बस मेक श्योर करना है कि आप इन फॉर्मूलाज को चार चार पांच पांच बार लिख लिख के लर्न कर लो एंड हर छोटी से छोटी चीज को अपने पास सीख लो, ठीक है। तो देखो सबसे पहले अकाउंटिंग रेशियोज जो होती हैं हमारे पास, अकाउंटिंग रेशियोज हमें हेल्प करती हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को एनालाइज करने में, है ना। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एनालिसिस में हम लोग रेशियोज पढ़ रहे हैं। अब रेशो आप कितने तरीके से लिख सकते हो बच्चों? रेशो या तो आप फ्रैक्शन में लिखते हो। सर फ्रैक्शन का क्या मतलब है भैया? ऐसे आ गया one by two, two by four, four by eight, ऐसे। तो ये क्या है बेसिकली, ये फ्रैक्शंस में आ गई, ठीक है। तो रेशोज या तो फ्रैक्शंस में हो सकती है, या फिर आप इसको प्योर रेशो में भी लिख सकते हो। सर प्योर रेशो क्या मतलब हो गया? जैसे इसको वन रेशो टू, इसको टू रेशो फोर, इसको फोर रेशो एट, इसको हम क्या बोलते हैं? प्योर रेशो में लिखना। या फिर आप बच्चों इसको टाइम्स में भी लिख सकते हो। सर टाइम्स का मतलब कुछ रेशोज ऐसी हैं जो टाइम्स में निकलती हैं, 6 टाइम्स, 8 टाइम्स, 10 टाइम्स, 4 टाइम्स ऐसे निकलती हैं। और कुछ रेशोज ऐसी होती हैं बच्चों हमारे पास जो परसेंटेजेस में निकलती हैं।
जितनी भी प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज होती है ना, ये प्रॉफिट्स वाली, ये सब परसेंटेज में होती है कि आप 10% कमा रहे हो, 20% कमा रहे हो, 40% कमा रहे हो, है ना। तो रेशियोज बेटा हमें बुक्स को एनालाइज करने में हेल्प करती हैं और एनालिसिस आप चार तरीके से कर सकते हो, या तो फ्रैक्शन में निकलेगी, या प्योर रेशियो में निकलेगी, या टाइम्स में निकलेगी, या परसेंटेजेस में निकलेगी, ठीक है। अब हमारे पास रेशियोज में जो सबसे पहला रेशियो होता है वो होता है लिक्विडिटी रेशियोज। वैसे रेशियोज को चार पार्ट्स में बांटा गया है बच्चों। सबसे पहली होती है लिक्विडिटी रेशियोज, दूसरी होती है हमारे पास सॉल्वेंसी रेशियोज, तीसरी होती है हमारे पास टर्नओवर रेशियोज, चौथी होती है हमारे पास प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज। तो हमारे सिलेबस में मेनली ये चार तरीके की रेशियोज हैं जो आपको पढ़नी है। एक जगह आप लिख सकते हो इनको, कौन-कौन सी होती है हमारे पास। सबसे पहले लिक्विडिटी, फिर सॉल्वेंसी, फिर टर्नओवर, फिर प्रॉफिटेबिलिटी। ओके, अब लिक्विडिटी से वन बाय वन चीजें पढ़ना चालू करते हैं। सर लिक्विडिटी का कुछ और नाम भी होता है? हाँ जी, लिक्विडिटी का दूसरा नाम होता है शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी। बहुत छोटे टाइम के लिए जब हम ये देखना चाहते हैं कि कोई फर्म अपनी शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज टाइम से पे करेगी या नहीं करेगी, तो तब हम चेक करते हैं द लिक्विडिटी रेशियोज या फिर शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी रेशियोज। तो मेनली जो आपकी लिक्विडिटी है वो शॉर्ट टर्म लिक्विडिटी दिखाती है। तो इसके अंदर हम करंट एसेट्स, करंट लाइबिलिटीज, सिर्फ करंट वाली चीजें कंसिडर करते हैं। ओके, अब करंट एसेट्स में, करंट लाइबिलिटीज में क्या-क्या आता है उसके लिए आपको बैलेंस शीट याद होनी चाहिए पूरी की पूरी, कि करंट लाइबिलिटीज में क्या था, करंट एसेट्स में क्या था, है ना। करंट लाइबिलिटीज में आपको टॉस याद होना चाहिए और करंट एसेट्स में आपको सोचो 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 टिस्को याद होना चाहिए पूरा का पूरा। मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको पढ़ाया था, राइट। अब देखो, सबसे पहला होता है करंट रेशो। करंट रेशो का ही दूसरा नाम होता है working capital ratio. Current ratio का फॉर्मूला है बच्चों C A upon C L, current asset divided by current liabilities, ठीक है। इसके अंदर कुछ छोटी-छोटी चीजें हैं जो आपको याद रखनी है। करंट एसेट्स में इन्वेंट्री में अगर loose tool, stores and spares है तो उसको हटा देना है। इसका मतलब इन्वेंट्री में लूज टूल, स्टोर, स्पेयर्स नहीं होने चाहिए जब भी हम करंट रेशो कैलकुलेट कर रहे हैं। दूसरा, डेटर्स आपको नेट पे लेने हैं। नेट का मतलब है कि provision for doubtful debts minus करके, तो डेटर्स में आपको हमेशा प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स हटाना है। उसके बाद जो इसका आइडियल रेशो होता है बच्चों वो टू रेशो वन होता है। बहुत ज्यादा भी नहीं होना चाहिए और कम तो खतरनाक है ही। तो आपका जो करंट रेशो है वो टू रेशो वन आइडियल होता है। थोड़ा ज्यादा है, थ्री रेशो वन है, थ्री पॉइंट फाइव रेशो वन है तो अच्छी बात है, बहुत ज्यादा भी नहीं होना चाहिए। ओके, दूसरा इसके अंदर जो हम रेशो पढ़ते हैं बच्चों उसको हम बोलते हैं क्विक रेशो या फिर लिक्विड रेशो या फिर एसिड टेस्ट रेशो। तो सबसे पहला तो हमारे पास आ गया करंट रेशो, दूसरा हमारे पास आ गया quick ratio. Okay, quick ratio का फॉर्मूला होता है quick assets upon current liabilities. Quick assets किसको बोलते हैं सर?
बेटा जो करंट से भी ज्यादा लिक्विड होते हैं। करंट एसेट्स तो लिक्विड होते ही है, क्विक एसेट्स उससे भी ज्यादा लिक्विड होते हैं। तो अगर किसी को मेरी बहुत ही शॉर्ट टर्म पोजीशन देखनी है, दो तीन महीने की पोजीशन देखनी है, एक साल की भी नहीं देखना चाहता कोई, दो तीन महीने की, तो वो ये वाला रेशियो देखेगा। क्विक रेशियो का फॉर्मूला होता है लिक्विड एसेट्स या quick assets upon current liabilities. Sir liquid assets मिलेंगे कैसे? लिक्विड एसेट्स हमें मिलते हैं बच्चों करंट एसेट्स माइनस तीन चीजें हटा दो इसमें से, inventory, prepaid expenses, advance tax. तो ध्यान रखना बच्चों, आपको कभी भी क्विक रेशियो निकालनी है तो क्विक एसेट्स निकालने पड़ेंगे। वो कैसे निकलेंगे? करंट एसेट्स माइनस आईपीए। ज्यादातर एग्जाम्स में इन्वेंट्री दिया होता है, बस आपको ये हटाना है। ओके, इन्वेंट्री वाला पार्ट हटा देना है आपको करंट एसेट्स में से, पूरा ही इन्वेंट्री गायब कर देना है। सही है जी, परफेक्ट सर। दो रेशियोज तो हमें पता चल गई कौन कौन सी होती हैं। लिक्विडिटी में current ratio, quick ratio. Current ratio is C A upon C L, quick ratio is Q A upon C L. Current liability same रहेंगी, करंट एसेट्स में सारे करंट एसेट्स ले लेना, क्विक एसेट्स में करंट एसेट्स में से आईपीए हटा देना। ठीक है, अब आ जाओ आप हमारे पास सॉल्वेंसी रेशियोज कितनी होती हैं सर। सॉल्वेंसी रेशियो ना बच्चों, सॉल्वेंसी रेशियो में ध्यान रखना आपके पास मेनली किस चीज से डील करेगा, मेनली आपके लॉन्ग टर्म पोजीशन के बारे में बताएगा। तो यहां पे कुछ भी करंट नहीं होता यूजुअली, ज्यादातर लॉन्ग टर्म की बात करता है ये। सही है, तो जब आप सॉल्वेंसी में देखोगे तो सबसे अच्छी बात सॉल्वेंसी की ये है कि मैक्सिमम रेशियोज के नाम में ही उसका फॉर्मूला है, तो आपको बहुत ज्यादा परेशान नहीं करती है रेशियोज, जो उसका नाम है वही उसका फॉर्मूला है। जैसे करंट रेशियो में तो फिर भी सोचना पड़ता है कि current ratio is C A upon C L, quick ratio is Q A upon C L, तो आपको सोचना पड़ता है। सॉल्वेंसी में सिंपल है, जो नाम है वही फॉर्मूला है, बस दो के याद करने हैं आपको। जैसे सबसे पहले debt equity ratio. Sir debt equity ratio क्या है? डेट डिवाइडेड बाय इक्विटी। अब सर डेट का क्या मतलब है? डेट का मतलब है बच्चों नॉन करंट लाइबिलिटीज। ध्यान रखना जब भी मैं डेट बोल रहा हूं तो मैं लॉन्ग टर्म डेट बोल रहा हूं, शॉर्ट टर्म नहीं बोल रहा, ये प्लीज अपने माइंड में सेट रखना। Whenever I say debt, debt is long term debt, non current liability. Sir equity क्या है? इक्विटी है बच्चों share holders funds. Share holder fund में sir share capital and reserves and surplus, है ना। तो इक्विटी के लिए आपको चाहिए शेयर होल्डर्स फंड्स, डेट के लिए आपको चाहिए non current liabilities. Debt equity ratio is debt divided by equity. Okay, इसका आइडियल भी टू रेशियो वन होता है, इससे ज्यादा रिस्की है, जितना कर्जा बढ़ेगा रिस्की हो जाएगा ना, तो इससे ज्यादा रिस्की होता है बच्चों। नेक्स्ट आता है sir total assets to debt ratio. Sir what is this total assets to debt ratio? देखो नाम में ही है, total assets divided by debt. Total assets to debt का फॉर्मूला क्या होगा? Total assets divided by debt. Sir ये टोटल एसेट्स कैसे निकलेंगे? देखो एक बैलेंस शीट का फॉर्मेट आपको आना चाहिए। हम लोग सर क्या ये बैलेंस शीट एग्जाम में भी बना सकते हैं? हाँ जी, आप बना के आओगे बच्चों इसको एग्जाम में वर्किंग नोट में। ओके, तो वर्किंग नोट में आप एग्जामिनेशन में ये balance sheet as it is बना सकते हो, राइट। अब देखो क्या क्या होता है हमारी बैलेंस शीट में। सर नॉन करंट एसेट्स हो गए और करंट एसेट्स हो गए, ये तो इधर आ जाते हैं, है ना, ये इनका टोटल हो जाता है। और इधर क्या क्या आता है, share holder fund, non current liability, current liability. ये मेरी बैलेंस शीट होती है, यही होती है ना। देखो आपकी बैलेंस शीट, बस वो वर्टिकल है हॉरिजॉन्टल बना दी मैंने, क्या हो गया, इधर लाइबिलिटीज ले ली, इधर एसेट्स ले लिए। अब देखो इस बार क्या फॉर्मूला है, इस बार total assets to debt ratio का फॉर्मूला है total assets divided by debt, total assets divided by debt. तो टोटल एसेट क्या है, टोटल एसेट का मतलब है बच्चों ये, this is total assets. Total assets क्या होते हैं, non current assets plus current asset, ये जो टोटल आया डिवाइडेड बाय डेट का मतलब आपको ये वाला लेना है, नॉन करंट लाइबिलिटी, ठीक है। तो ध्यान रखना total assets to debt ratio में total assets divided by long term debts. Then we have proprietary ratio. Sir proprietary ratio का फॉर्मूला याद करना पड़ेगा, हाँ जी ये इंपॉर्टेंट भी है, सावधान इंडिया कई बार एग्जाम में आया है। Proprietary ratio is equity upon total assets, equity divided by total assets. Sir equity क्या है, equity is your share holders funds. Equity का क्या मतलब है हमारे पास, शेयर होल्डर फंड। और टोटल एसेट आप समझ ही गए, non current assets plus current assets. तो ध्यान रखेंगे प्रोप्राइटरी रेशियो का फॉर्मूला है इक्विटी अपॉन टोटल एसेट्स, और आपको ये चीजें लर्न कर लेनी है आज ही। ओके, नेक्स्ट आता है sir interest coverage ratio. Interest coverage ratio, sir what is interest coverage ratio? Interest coverage ratio बच्चों ये दिखाता है कि आप कितना कमा रहे हो और उसके कंपैरिजन में आपको कितना इंटरेस्ट पे करना है अगर आपने कोई कर्जा वर्जा लिया हुआ है, राइट। तो इसका फॉर्मूला होता है earning before interest and tax divided by fix interest. देखो बच्चों इसका फॉर्मूला क्या है, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो का फॉर्मूला है, अर्निंग बोल लो या प्रॉफिट बोल लो, profit before interest and tax divided by fix interest. अब सपोज करो कि आपका इंटरेस्ट है एक लाख और आपकी अर्निंग है दो लाख, तो ये कितना हो गया टू टाइम्स। तो ध्यान रखना बच्चों, एक तो आईसीआर जो है, जो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो है, ये टाइम्स में आता है। हिंदी में लिख लो अपनी कॉपी में, ICR will always be calculated in times. Okay, तो ये दिखाता है कि इंटरेस्ट से कितना गुना आप कमाते हो। ओके, अब सपोज मैं यहाँ पे पांच लाख कमाता हूं और ब्याज देना है एक लाख, तो कितने गुना हो गया? फाइव टाइम्स, राइट। मैं कमाता हूं दस लाख, ब्याज देना है एक लाख, तो कितने गुना हो गया? दस गुना। तो जितना बढ़ता जा रहा है उतना अच्छा होता जा रहा है। तो ध्यान रखो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो जितना हाई होता है उतना अच्छा होता है। ओके, अब कई बार ना बच्चों आपको एग्जाम में हमें क्या चाहिए फॉर्मूला में, हमें चाहिए ये profit before interest and tax. Exam में ये नहीं दिया होता। एग्जाम में पता क्या दिया होता है? एग्जाम में दिया होता है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, ये दिया होता है। अब तुम यहां से यहां कैसे जाओगे, क्या तरीका है? तो देखो profit before interest and tax में से पहले इंटरेस्ट माइनस होता है, तो आप कहां पहुंचते हो? प्रॉफिट बिफोर टैक्स पे। इसमें से फिर क्या माइनस होता है? टैक्स माइनस होता है। फिर आप कहां पहुंचते हो? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स पे। तो यूजुअली एग्जाम में बच्चों प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिया हुआ होता है। अगर आपको profit before interest and tax पे पहुंचना है, profit before interest and tax पे पहुंचना है, तो आप बोलोगे profit after tax plus taxes जो आपने दे दिए हैं प्लस इंटरेस्ट, तो आप यहां पे पहुंचोगे। तो इस चीज का ध्यान रखना, ये आपको पता होना चाहिए कि आपको ये गिवन होगा और आपको यहां पे पहुंचना होगा। ठीक है, done sir. Interest coverage ratio का फॉर्मूला भी अब आपको याद करना है। आज क्या है? EBIT divided by fixed interest. Sir what is debt to capital employed ratio? देखो नाम में ही है debt to capital employed. Debt का मतलब फिर से non current liability. Capital employed बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है। कैपिटल एम्प्लॉयड दो तरीके से निकल सकता है, या तो एसेट साइड से निकल सकता है या फिर लाइबिलिटी साइड से निकल सकता है। तो कैपिटल एम्प्लॉयड किसको बोलते हैं? कैपिटल एम्प्लॉयड बोलते हैं बच्चों share holder fund plus non current liability. किसको बोलते हैं? Share holder fund plus non current liability, या फिर non current assets plus current assets minus current liabilities. Non current assets plus current assets minus current liabilities. ठीक है, इसी को बच्चों मुझे बताओ सीए माइनस सीएल किसको बोलते हैं? सीए माइनस सीएल बोलते हैं वर्किंग कैपिटल को। तो हमारे पास कई बार वर्किंग कैपिटल दिया होता है, ध्यान रखना वर्किंग कैपिटल क्या होता है? Working capital is current assets minus current liabilities. सही है। या फिर non current asset plus current assets किसको बोल सकते हैं? टोटल एसेट्स को माइनस करंट लायबिलिटीज। तो आप किसी भी फॉर्मूला से यहां पे कैपिटल एम्प्लॉयड फाइंड कर सकते हो। देखो सपोज ये बैलेंस शीट है, non current asset, current asset, total, share holder fund, non current liability, current liability, पांच लाख, पांच लाख, पांच लाख, आठ लाख, सात लाख, पंद्रह लाख, पंद्रह लाख। देखो ऐसे दिया हुआ है, पांच दस पंद्रह, आठ और सात पंद्रह, ऐसे दिया हुआ है बच्चों, राइट। अब आपको क्या करना है, आपको निकालना है कैपिटल एम्प्लॉयड। तो कैपिटल एम्प्लॉयड निकालने का एक तरीका तो ये है कि आप ये जोड़ लो, share holder fund plus non current liability, मैंने यहाँ पे लिखवाया ये रहा, share holder fund plus non current liability, दस लाख आ गया। या फिर आप करोगे non current asset plus current asset minus current liabilities, ये ध्यान रखना, eight and seventeen, fifteen minus five, तब भी टेन लाख ही आएगा। तो किसी भी अप्रोच से आप निकाल सकते हो, आपको कैलकुलेट करना आना चाहिए, राइट। तो share holders fund plus non current liability या फिर NCA plus CA minus CL, इसको हम कैपिटल एम्प्लॉयड बोलते हैं। हर चीज नोट करना बच्चों, डन सर। इसके बाद आता है सर टर्नओवर रेशियोज। अब ध्यान रखना बेटा जी, टर्नओवर रेशियोज आपके पास नॉर्मली सारी की सारी टाइम्स में निकलती हैं। टर्नओवर रेशियो सारी की सारी किसमें निकलती है? टाइम्स में। टर्नओवर रेशियोज आपकी वर्किंग दिखाते हैं कि आप कितने इफेक्टिवली अपना काम कर रहे हो, कितने अच्छे से डेटर से पैसा ले रहे हो, कितने अच्छे से क्रेडिटर को पैसा दे रहे हो, इन्वेंट्री कितने अच्छे से यूटिलाइज कर रहे हो, वर्किंग कैपिटल का कितना अच्छा यूटिलाइजेशन कर रहे हो। ये मेनली आपके वर्किंग को दिखाता है। तो सबसे पहला होता है, अच्छा इसको याद कैसे करेंगे सर? इसको याद करेंगे बेटा इतर, टर्टर, टपटर, वक्टर, नटर, फटर। क्या क्या हो गया सर? इतर, टर्टर, टपटर, वक्टर, फटर, नटर। ठीक है, तो इस तरीके से आप याद कर सकते हो। छह रेशियोज हो गई, इतर, टर्टर, टपटर, वक्टर, नटर, फटर। ओके सर, इतर का मतलब, इतर का मतलब है बच्चों इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो। इतर का क्या मतलब है? Inventory turnover ratio. Inventory turnover ratio full form में लिखना, इसका इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो का जो फॉर्मूला है वो है cost of goods sold divided by average inventory. Sir cost of goods sold कैसे निकलेगा? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकलता है बच्चों opening inventory plus purchases plus direct expenses minus closing inventory. ये आपने Class 11th में भी पढ़ा हुआ है, सीओजीएस, है ना। तो cost of revenue from operation भी बोलते हैं, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड भी बोलते हैं। फॉर्मूला है opening stock plus purchases plus direct expenses minus closing stock. और इन्वेंट्री का अगर एवरेज करना है तो opening plus closing upon two. Inventory का एवरेज करना है तो क्या फॉर्मूला चलेगा? Opening plus closing upon two. Okay, तो सीओजीएस का फॉर्मूला पता होना चाहिए, एवरेज इन्वेंट्री का फॉर्मूला पता होना चाहिए। Sir what is this टर्टर? Trade receivable turnover ratio. Trade receivables turnover ratio. तो सर ट्रेड रिसीवेबल्स, रिसीवेबल्स क्या होते हैं? जिनसे पैसा लेना है। तो कैसे कैलकुलेट होगा? क्रेडिट सेल्स, क्रेडिट सेल्स कैसे निकलेगा? या तो आप टोटल में से कैश हटा दो, टोटल सेल में से अगर आप कैश सेल हटा दोगे तो क्रेडिट सेल आ जाएगी, है ना। और एवरेज ट्रेड रिसीवेबल्स कैसे निकलेंगे? Opening trade receivables plus closing trade receivables divide by two. Average निकालना है तो opening plus closing upon two करना है। इन्वेंट्री का निकालना था तो opening inventory plus closing inventory. Trade receivables का निकालना है तो opening trade receivables plus closing trade receivables. Okay, तीसरा आता है बच्चों trade payable turnover ratio. Payable, अब पेबल क्या है? पेबल जिसका पैसा देना है, है ना, जिसका पैसा देना है तो सर वो कैसे निकलेगा? वो निकलेगा बच्चों क्रेडिट परचेजेस, जो उधार में खरीदा है, divided by average trade payable. Average trade payable फिर से opening plus closing upon two, ठीक है। Working capital turnover ratio, sir वक्टर, working capital turnover ratio का फॉर्मूला होता है आरएफओ अपॉन वर्किंग कैपिटल। ये बच्चों सारे आरएफओ के रिस्पेक्ट में निकलेंगे। देखो आरएफओ, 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 तो आपके लिए याद करना इजी है। RFO upon working capital, RFO is sales, right. RFO किसको बोलते हैं? सेल्स माइनस सेल्स रिटर्न। और वर्किंग कैपिटल किसको बोलते हैं? CA minus CL. Working capital के लिए CA minus CL. Net assets turnover ratio, net assets turnover ratio का फॉर्मूला है बच्चों RFO upon net assets. Net assets किसका दूसरा नाम है? कैपिटल एम्प्लॉइड का। तो sales divided by capital employed. Capital employed कैसे निकलती है मैंने आपको भी यहाँ पे सिखाई, एसेट साइड या लाइबिलिटी साइड से कर सकते हो। Fixed assets turnover ratio is RFO upon fixed assets. Fixed assets ध्यान रखना ये आपको लेने हैं आफ्टर डेप्रीसिएशन, इसका मतलब ये नेट फिक्स्ड एसेट्स लेने हैं आपको, net fixed assets, RFO divided by net fixed assets. Okay done sir. ये हमारे पास सारे के सारे बेसिक फॉर्मूलाज हो गए टर्नओवर रेशियोज के, ठीक है। इतर, टर्टर, टपटर, वक्टर, नटर, फटर, सारे के सारे आज याद करने हैं बैठ के आपको। आज आपको फोकस इसी पे करना है कि मेरे रेशियोज के फॉर्मूलाज मुझे सारे याद हो। ओके, लास्ट आती है बच्चों हमारे पास प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज। प्रॉफिटेबिलिटी में पांच प्रकार की रेशियोज होती हैं। एग्जाम से पहले ये वीडियो आपको बहुत हेल्प करेगा, सारे रेशियोज एक ही वीडियो में रिवाइज्ड है ना, बहुत यूजफुल वीडियो होगा आपके लिए। जीपी रेशियो, अब देखो ग्रॉस प्रॉफिट, ठीक है, नेट प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट, तीनों ही ट्रेडिंग पी एंड एल से मिलते हैं आपको। तो ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो का formula GP upon sale into hundred, net profit ratio का formula net profit upon sale into hundred, operating profit ratio का formula operating profit upon sale into hundred. तो ध्यान रखना तीनों प्रॉफिट्स निकालो, डिवाइड बाय सेल करो, इंटू हंड्रेड कर दो। सर तीनों प्रॉफिट्स कैसे निकलेंगे? देखो सबसे पहले trading and P and L account में आप क्या लिखते हो? ओपनिंग स्टॉक। फिर आप क्या लिखते हो? Net purchases. Sir net purchases का क्या मतलब होता है? नेट परचेजेस का मतलब होता है परचेजेस माइनस परचेज रिटर्न। फिर आप क्या लिखते हो? Net sales. नेट सेल्स का क्या मतलब होता है sir? Sales minus sales return. फिर आप क्या लिखते हो? Closing stock. फिर आप क्या लिखते हो? Direct expenses. Sir direct expenses कौन कौन से होते हैं? डायरेक्ट एक्सपेंसेस बच्चों याद करो, फैक्ट्री वाले जैसे वेजेस है ना, प्रोडक्शन वाले जैसे कैरेज हो गया आपका, कैरेज इनवर्ड, फ्रेट है ना, जितनी भी चीजें आपकी फैक्ट्री प्रोडक्शन से रिलेटेड, जितनी भी चीजें आपकी परचेज से रिलेटेड, इन सबको हम क्या बोलते थे? डायरेक्ट एक्सपेंसेस बोलते थे। तो फैक्ट्री वाले, इनवर्ड लगा हो, परचेज लिखा हो, प्रोडक्शन लिखा हो, ये सारे के सारे डायरेक्ट एक्सपेंसेस होते थे। फिर यहाँ पे जो वैल्यू आती थी इसको हम बोलते हैं जीपी, ग्रॉस प्रॉफिट। इसको हम क्या बोलते हैं? Gross profit. तो ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो अगर आपको निकालनी है तो ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो के लिए आपको जीपी निकालना आना चाहिए। जीपी का बच्चों या तो आप ये ट्रेडिंग अकाउंट बना सकते हो, या फिर जीपी का एक फॉर्मूला भी होता है, sales minus cost of goods sold. Sales minus cost of goods sold. Sir cost of goods sold क्या होता है? Opening stock plus purchases plus direct expenses minus closing stock. इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? The cost of goods sold, right. तो ये आपको पता होना चाहिए कि सर किस तरीके से हमारे पास cost of goods sold calculate होता है। सही है जी। अब देखो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड क्या है? Opening stock plus purchases plus direct expenses minus closing stock. देखो ये था, तो सेल्स में से ये सब हटा दूंगा तो अपने आप जीपी आएगा या नहीं आएगा, राइट। इसके बाद बच्चों इस जीपी को आप नीचे ले आते हो बाय जीपी ब्रॉट डाउन। फिर हमारे पास बहुत सारे खर्चे होते हैं जो हमारे लिए नॉर्मली हमारे बिजनेस से रिलेटेड है। सर बिजनेस से रिलेटेड जैसे, जैसे सैलरी, ठीक है, सैलरी हो गया, डेप्रिसिएशन हो गया, एडवर्टीजमेंट हो गया, सेलिंग एक्सपेंसेस हो गए, एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस हो गए। तो कभी भी ऐसा लिखा हुआ है सैलरी है, एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस है, सेलिंग एक्सपेंसेस है, डेप्रिसिएशन है, ये सारे बच्चों ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस होते हैं। ऐसे ही इनकम्स, उनको हम क्या बोलेंगे? ऑपरेटिंग इनकम्स, जो हमारे ऑपरेशन से रिलेटेड होंगी। अब आपके पास जो यहां पे प्रॉफिट आएगा उसको आप बोलते हो ऑपरेटिंग प्रॉफिट।
ठीक है सर, ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट कैसे निकला? ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकला बच्चों, इन दोनों को ऐड करो, GP plus operating income minus operating expense, आपके पास ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ गया। फिर आप इस ऑपरेटिंग प्रॉफिट को ही नीचे ले जाते हो, by operating profit brought down. फिर आप लिखते हो non operating expenses. Sir non operating expenses कौन से होंगे? जो आपके ऑपरेशन से रिलेटेड नहीं है, इंटरेस्ट ऑन लोन है ना, इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स हो गया, loss on sale of assets हो गया, लॉस बाय फायर हो गया, लॉस बाय थेफ्ट हो गया, ये रोज रोज नहीं होते यार, ये आपके नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस हैं। ऐसे ही नॉन ऑपरेटिंग इनकम्स, अब ये दोनों को प्लस करोगे, ये माइनस करोगे तो आपके पास नेट प्रॉफिट आ जाएगा। तो आपके पास क्या आता है? Net profit. अभी जब मैं आपको अगली क्लास में इसके क्वेश्चंस कराऊंगा ना तो आपको बहुत मजा आएगा, क्योंकि आपने सारे फॉर्मूलाज याद करे हुए होंगे। आज मैं आपको इसीलिए टाइम दे रहा हूं कि आप सारे फॉर्मूलाज आराम से याद कर लो। ये सारी चीजें एक बड़े से चार्ट पेपर पे लिख के अपनी दीवार पे लगा देना रूम की, या जहां भी बैठते हो वहां लगाना। उठते बैठते रूम में घूमते फिरते उस पर नजर लगाओ, पांच मिनट देखो उसको कि क्या क्या लिखा हुआ है। जब तुम इस तरीके से पांच मिनट देखोगे ना ध्यान से, दिन में दस बारह बार रूम में जब भी आओ उस चार्ट को बड़े ध्यान से देखो, तुम्हें सारा याद हो जाएगा, सारा रिविजन हो जाएगा। ट्रस्ट मी, कुछ भी तुम्हें याद ना हो ना तो तुम ये टेक्निक फॉलो करके देखना, तुम्हें याद हो जाएगा। एक बड़ा सा चार्ट पेपर लो, उस पर सारे फॉर्मूलाज लिखो, ये पी एंड एल वगैरह बना के लिखो, और जितनी बार रूम में आओ पांच ही मिनट लगेंगे, फटाफट पढ़ लो कि इसमें ये था, इसमें ये था, इसमें ये था, देखो कैसे याद होता है। ठीक है, अब देखो बच्चों, जीपी रेशियो निकालना है तो सर क्या होगा? GP upon sale into hundred. Operating profit ratio निकालना है, operating profit upon sale into hundred. Net profit ratio निकालना है, net profit upon sale into hundred. तो आपको ये पूरा बनाना आना चाहिए। ये आ गया तो आपसे चाहिए पूछ ले, चाहिए पूछ ले, चाहिए पूछ ले, आपके लिए आसान है। समझ गए? तो देखो GP ratio, GP upon sale, net profit ratio, net profit upon sale, operating profit ratio, operating profit upon sale into hundred. ठीक है जी। फोर्थ होता है बच्चों ऑपरेटिंग रेशो। ऑपरेटिंग रेशो होता है बाबू एक्सपेंसेस दिखाता है जो, operating cost divided by RFO into hundred. Sir operating cost किसको बोलते हैं? ऑपरेटिंग कॉस्ट हम लोग बोलते हैं बच्चों COGS plus operating expenses, COGS plus operating expenses. तो हमने मेनली सारे के सारे ऑपरेटिंग कॉस्ट ले लिए है ना। तो ऑपरेटिंग कॉस्ट के लिए हमारे पास आ जाता है एक तो सीओजीएस और एक आ जाता है हमारे पास ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। तो ऊपर वाला खर्चा और ये नीचे वाला खर्चा। जब आप सेल में से ये दोनों खर्चे हटा देते हो तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ जाता है या नहीं आ जाता है? भाई सेल में से ये दोनों खर्चे हटा दो तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ जाएगा। तो हम लोग ये बोलते हैं कि अगर भैया ऑपरेटिंग रेशो 60% है तो समझ लो कि खर्चे 60% है, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट कितना हुआ बताओ। अगर 100 में से आपने 60% खर्च कर दिया तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट सर 40% हो गया, बिल्कुल सही बात है। खर्चे अगर 70% हो गए तो प्रॉफिट सर 30% हो गया, बिल्कुल सही बात है। खर्चे अगर 55% हो गए तो सर प्रॉफिट फिर 45% हो गया, बिल्कुल सही बात है। तो ध्यान रखना बच्चों, operating ratio plus operating profit ratio हमेशा 100% होता है। तो अगर आपको एग्जाम में दोनों निकालने के लिए आ गए ना, तो आप एक निकाल देना, दूसरा 100 में से माइनस करना, वैल्यू आ जाएगी। वेरी सिंपल। ऑपरेटिंग रेशियो में से ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो हटा दो तो आपका दूसरा आ जाता है। कुछ भी आपको निकालना हो, ठीक है, तो अगर एग्जाम में दोनों आ जाए तो दोनों के फॉर्मूला लगा के कैलकुलेट नहीं करना, कोई भी एक निकाल लो, दूसरा 100 में से माइनस कर लो, ये इनके बीच में रिलेशन होता है। लो सर, ऑपरेटिंग रेशियो भी हो गया, operating cost divided by R F O into hundred. Last आता है बच्चों रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट या फिर return on capital employed. Sir return on investment या फिर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड क्या होता है? ये होता है बच्चों net profit before interest and tax, वही EBIT, profit before interest and tax divided by capital employed into hundred. सही है। कैपिटल एम्प्लॉयड कैसे निकलती है? फिर से वही, या तो एसेट साइड अप्रोच या liability side approach. Asset side approach भी पता है आपको, लाइबिलिटी साइड अप्रोच भी पता है, अभी बताइए। सीधा सीधा फॉर्मूला लगाओ, आंसर निकालो। तो ये थे बच्चों हमारे पास सारे के सारे रेशियोज। एक जगह आ जाएंगे क्या? बहुत मुश्किल है, एक जगह लाने तो बहुत ही मुश्किल है, ज्यादा छोटा हो जाएगा, आपको दिखेगा भी कुछ नहीं। तो बहुत कुछ हम लोगों ने आज देखा है, आप लोग इतना देखो क्या, लो जी, अब मुझे I am not sure कि आपको कितना इसमें दिख रहा है, कितना नहीं दिख रहा है स्क्रीन पे, बट फिर भी एक जगह मैंने कर तो दिए, आप एक बार इसको देख लो। आपकी कॉपी में वैसे सारे के सारे आ गए होंगे। तो हमने पूरे के पूरे रेशियोज मैंने आपको सारे फॉर्मूलाज लिखवा दिए, कहाँ पे कौन सी चीज़ कैलकुलेट होती है, कहाँ पे क्या यूज होता है, कैसे यूज होता है, वो हर चीज़ मैंने आप लोगों को लिखवा दी। Each and every formula, each and every important point, कौन सा टाइम्स में, कौन सा परसेंटेज में, हर चीज़ आप लोगों ने देखी, अपने पास लिखी। अब आपके पास एक छोटा सा होमवर्क है बेटा कि आज आप बहुत अच्छे तरीके से इन सब फॉर्मूलाज को याद कर लो, अपने पास लिख लो एक जगह, क्योंकि कल जब हम क्वेश्चंस करें, ठीक है, अब कैश फ्लो रेशो दो दिन है मेरे पास, डे ट्वेंटी, डे ट्वेंटी वन, मैं आपको कैश फ्लो रेशो ही कराने वाला हूँ। तो सारे फॉर्मूलाज आपके पास आ गए, सारे चीज़ें आपके पास आ गई हैं, बेसिक्स आपके पास आ गए हैं, बस अब यहाँ प्रैक्टिस करनी है। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करते चले जाएंगे उतना अच्छा हम होते चले जाएंगे। तो इनको एक जगह लिख लो। रेशोज में ज़्यादा काम फॉर्मूलाज का ही है, उसके बाद कैलकुलेशंस तो अभी सिखा दूंगा आपको कैसे होती है, ठीक है। तो कल मिलेंगे हम लोग कुछ और नई चीज़ों के साथ, तब तक आप बहुत अच्छे तरीके से इसको कंप्लीट करो।
और अपना बेस्ट एफर्ट डालो इस चीज़ के अंदर कि कुछ छूटे नहीं, हर चीज़ आपने बहुत अच्छे से करी हो, कहीं पे कुछ भी मिसिंग ना हो। ऑलराइट, तो कल जब हम क्लास में बैठें तो आपको सारी चीज़ें याद होनी चाहिए। ओके, तो आज रात को बैठना है, याद करना है और बढ़िया तरीके से तैयारी करके आनी है। कल मिलते हैं, till then thank you so much everyone, I am gonna see you all super soon. See ya, bye bye.